हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। एंड गाइज, आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम अभी तक के जितने भी इंपॉर्टेंट ब्रांड एम्बेसडर्स हैं जो कि बार बार आपके एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं एंड जितने भी इंपॉर्टेंट हैं सारे इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। डेफिनेटली यहाँ से एक से दो क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। सो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा ना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिएगा, जिससे जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए। एंड गाइस, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, वीडियोस की पीडीएफ के साथ साथ और other study material, science, GK, current affair सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। And railway special Ebook seventy six hundred plus one liner जिसमें है static GK, science and current affair, जो आपके एग्जाम में आपको बहुत हेल्प करने वाली है, स्पेशली फॉर NTPC। 49 रुपीज़ में अवेलेबल है एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर के इसको परचेस कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन देख लेंगे, यूनिसेफ की सबसे युवा गुडविल ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो यूनिसेफ की सबसे युवा गुडविल ब्रांड एम्बेसडर बनी है मिली बॉबी ब्राउन। कौन बनी है? Millie Bobby Brown. UNICEF, United Nation Children's Emergency Fund basically, ठीक है ना, अब तो चिल्ड्रंस फंड। तो इसकी जो स्थापना है 1946 में की गई थी, ठीक है। इसके अलावा हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो न्यूयॉर्क में है, ओके। और हेनरीटा एच फोर जो है उसकी डायरेक्टर हैं। इतनी इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन से हमें मिल जाती है। डीडी किसान चैनल के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो डीडी किसान चैनल के ब्रांड एम्बेसडर है Amitabh Bachchan, okay. Uber India के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो विराट कोहली जो है वो ऊबर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं गाइस। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देखेंगे, यूएनडीपी के गुडविल एम्बेसडर कौन है? तो यूएनडीपी के गुडविल ब्रांड एम्बेसडर हैं पद्मा लक्ष्मी, ठीक है। और हम बात करें यूएनडीपी की, United Nations Development Programme, okay. इसको कब स्टैब्लिश किया गया था? ट्वेंटी सेकेंड नवंबर 1965 को and headquarters in the New York. और अचीम स्टीनर जो है इसके हेड हैं। Online education platform Class Plus के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं मिस्टर सौरभ गांगुली। देखिएगा इस जिन क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको बताने होते हैं मैं बिल्कुल बता देती हूँ। कई लोग कमेंट्स करते हैं मैम आपने बहुत जल्दी बता दिया, तो जिन क्वेश्चन में कोई एक्स्ट्रा फैक्ट नहीं है वो हम सिर्फ टू द पॉइंट देखेंगे, और जहाँ भी एक्स्ट्रा फैक्ट की नीड लगती है मैं बिल्कुल आपके साथ डिस्कस करूँगी, ओके। आईओए के जो है गुड ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये बने हैं सौरभ गांगुली, ठीक है। ऑटिज्म के लिए डब्ल्यू एच ओ के गुडविल ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो ये बनी है साइमा वाजिद हुसैन। कौन बनी है? साइमा वाजिद हुसैन। इसके अलावा W H O World Health Organization seventh April nineteen forty eight को स्टैब्लिश किया गया था, इसलिए हम सेवन्थ अप्रैल को क्या मनाते हैं? World Health Day. Headquarter Geneva Switzerland में। टेड्रस एधनोम जो है इसके डायरेक्टर जनरल हैं।
Oral health care brand Colgate की नई ब्रांड एम्बेसडर हैं कियारा आडवाणी। इसके अलावा वीज़ा की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो पीवी सिंधु हैं। साथ ही साथ हम बात करें फिट इंडिया मूवमेंट, मूवमेंट की बात कर रहे हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं कई लोग। अगला ही क्वेश्चन हम देख लेंगे, अभियान है वो, और ये हम बात कर रहे हैं मूवमेंट गया था। फिट इंडिया अभियान, फिट इंडिया अभियान के ब्रांड एम्बेसडर शिल्पा अग्रवाल, मोहित मारवा और सोनू सूद तीनों ही हैं। तो ऑप्शन आपको अच्छे से देख करके लगाना है, डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। पीएनबी के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली। कौन है? विराट कोहली हैं। पीएनबी की अगर हम बात करें 1894 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। करंटली जो है मल्लिकार्जुन राव इसके एमडी एंड सीईओ हैं, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। अमेरिकन टूरिस्टर के ब्रांड एम्बेसडर विराट कोहली हैं। E sports platform mobile premier league के जो हम बात करें ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं अमित भड़ाना। ठीक है, आकाश इंस्टीट्यूट के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं तो क्रिकेटर युवराज सिंह। साथ ही साथ वीवो जो कंपनी है, वीवो के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं mister Aamir Khan. Okay guys, Syska company के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सिस्का कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर हैं मिस्टर राजकुमार राव। इमेज में आप इनको देख सकते हैं। इसके अलावा एसर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो एक्टर सोनू सूद जो हैं एसर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं। इंडिगो पेंट के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं मिस्टर महेंद्र सिंह धोनी। कौन है? मिस्टर महेंद्र सिंह धोनी हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेंगे मैथ्स लर्निंग प्लेटफॉर्म है, क्या नाम है? क्यू मैथ। इसकी ब्रांड एम्बेसडर है कौन? विद्या बालन। कौन है? विद्या बालन है। इसके अलावा सीएट टाई के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये भी है कौन? मिस्टर आमिर खान। ठीक है, टाइटन चश्मे के नए brand ambassador Ayushmann Khurrana. Food delivery brand Bharat Eat, Bharat Eat के ब्रांड एम्बेसडर है mister Ravi Kishan. Okay, great learning के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है मिस्टर विराट कोहली। कौन है? विराट कोहली हैं। इसके अलावा मैवो फिट रॉपीज के जो नए ब्रांड एम्बेसडर हैं वो है मंदिरा बेदी। कौन है? मंदिरा बेदी हैं। इसके अलावा हम बात करें बंगाल पीयरलेस कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं मिस्टर सौरव गांगुली, जो कि बीसीसीआई के भी हेड हैं हमारे, है ना। नाइन स्टिक्स के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो मिस्टर सुरेश रैना है। इसके अलावा स्पोर्ट्स आईवियर ब्रांड ओकले के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है रोहित शर्मा। ठीक है गाइस, इसके अलावा मोबाइल गेम फ्री फायर के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। कौन है? क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं। साथ ही साथ पेटीएम फर्स्ट गेम्स के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है mister Sachin Tendulkar. This is the most important question. Okay, और पेटीएम की हम बात करें तो 2010 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है। विजय शेखर शर्मा इसके फाउंडर हैं, वरुण श्रीधर इसके सीईओ हैं, अमित नायर इसके प्रेसिडेंट हैं और अजय शेखर शर्मा इसके वाइस प्रेसिडेंट हैं। अगला देख लें क्वेश्चन, आरोग्य सेतु के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो अजय देवगन है, ये तो सभी को पता होगा बेसिकली, है ना। अब हम बात करेंगे वैक्टर्स ग्रुप के नए ब्रांड एम्बेसडर, तो करीना कपूर एंड सैफ अली खान दोनों ही हैं। साथ ही साथ मिंट्रा के पहले डिजिटल ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो मिंट्रा के पहले डिजिटल ब्रांड एम्बेसडर बने हैं मिस्टर भुवन बैम, ठीक है ना, डिजिटल बने हैं ये, डिजिटल का डिफरेंस नहीं भूलेगा। आंध्र प्रदेश सरकार ने एंटी करप्शन हेल्पलाइन के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये बनाया गया है पीवी संधू को, ठीक है। डब्ल्यू टी एफ स्पोर्ट्स ब्रांड के एम्बेसडर कौन बने हैं? तो हरमनप्रीत कौर एंड सुरेश रैना दोनों ही बने हैं। तो सी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा गाइस। इसके अलावा मेक इन इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो मेक इन इंडिया के जो नए ब्रांड एम्बेसडर हैं वो है मिस्टर पीरोज खम्बट्टा, ठीक है। मेक, मेक इन इंडिया जो है इसको 2014 में स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। अगला देख लेंगे मैम, ओके। निर्मल भारत अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है विद्या बालन, है ना। रियलमी मोबाइल्स के एम्बेसडर कौन है? तो आ, हम बात करें कौन कौन है, तो श्रद्धा कपूर एंड सलमान खान, तो बी एन सी बोथ। ओकले के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये रोहित शर्मा है। इसके अलावा एडिडास, तो एडिडास के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो है मनुषी छिल्लर, ठीक है। असम राज्य की अब हम बात करें तो इसके खेल के नए ब्रांड एम्बेसडर बनी है हेमा दास। कौन बनी है? हेमा दास बनी है। असम की कैपिटल दिसपुर है। सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के सीएम हैं, जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं। अगला देखेंगे भारत की लक्ष्मी की नए ब्रांड एम्बेसडर बनी है दीपिका पादुकोण। सड़क सुरक्षा अभियान रोड सेफ्टी अवेयरनेस के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अक्षय कुमार। कौन बने हैं? अक्षय कुमार बने हैं। इमेज में भी आप इनको देख सकते हैं ऑफकोर्स। मास्टर कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो मास्टर कार्ड के brand ambassador global brand ambassador बने हैं, ठीक है, मिस्टर वसीम करीम। अगला देखेंगे गुजरात के नए ब्रांड एम्बेसडर, तो स्टेट की हम बात कर रहे हैं mister Amitabh Bachchan. Okay guys, W H O ने किसको हेपेटाइटिस बी उन्मूलन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो ये भी किसे बनाया है? मिस्टर अमिताभ बच्चन को ही बनाया है। Okay, touch a life foundation के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं तो ये हैं सुनीता उपादरष्ठा, ठीक है, सुनीता उपादरष्ठा जो है टच अ लाइफ फाउंडेशन की नई ब्रांड एम्बेसडर हैं। एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं Lewis Hamilton. Okay, Lewis Hamilton है। दरवाज़ा बंद अभियान, तो इसके ब्रांड एम्बेसडर है मिस्टर अमिताभ बच्चन। और दरवाज़ा बंद अभियान की हम बात करें, 30 मई 2017 को केंद्रीय पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय ने देश भर के गांव में शौचालयों का प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए दरवाज़ा बंद अभियान का शुभारंभ किया था।
ग्रामीण इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं Ranvijay Singh. Okay, Parle agro company के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं प्रियंका चोपड़ा। भारतीय सेना के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं महेंद्र सिंह धोनी। कौन है गाइस? महेंद्र सिंह धोनी है, है ना। इसके अलावा अभी हमारे आर्मी चीफ कौन है? तो मिस्टर मनोज मुकुंद नरवणे हैं। NADA national anti doping agency, इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं कौन? सुनील शेट्टी। और जो नाडा है इसको कब स्टैब्लिश किया गया था गाइस? 2005 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। एंटी डोपिंग स्पोर्ट्स में जो है इसका पर्पस हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। अतुल्य भारत इनक्रेडिबल इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं नरेंद्र मोदी जी। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो 2002 में जो है इसको लॉन्च किया गया था। यूएन कोविड नाइन्टीन ग्रुप के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है तनिष्का आनंद। ठीक है, रोड सेफ्टी तो ये है नितिन गडकरी जी। ठीक है, इसके अलावा किया मोटर्स के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? राफेल नडाल हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, जो इंटरनेशनल नेम्स हैं वो याद रखने हैं। असम राज्य ने कृषि क्षेत्र के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया जुबीन गर्ग को। ठीक है, स्पोर्ट्स के लिए हमने देखा था हिमा दास। स्किल इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो वरुण धवन, अनुष्का शर्मा दोनों ही हैं, है ना। स्किल इंडिया को 2015 में जो है लॉन्च किया गया है। IDFC first bank, IDFC first bank के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन है? मिस्टर अमिताभ बच्चन है। इसके अलावा पीटर इंग्लैंड के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं मिस्टर आयुष्मान खुराना। स्वच्छ आदत स्वच्छ भारत, ठीक है ना, स्वच्छ आदत स्वच्छ भारत की ब्रांड एम्बेसडर है काजोल, अभिनेत्री काजोल, ठीक है ना। और अजय देवगन क्या है? तो आरोग्य सेतु के हैं। ट्राइब्स इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर है एमसी मैरी कॉम। ठीक है, इसके अलावा भारतीय वन्यजीव ट्रस्ट यानी कि wild life trust of India के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है दिया मिर्जा। एंड गाइस सिक्किम राज्य के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं ए आर रहमान। ठीक है, इसके अलावा जो ला लीगा है ये एनटीपीसी ने दो बार पूछा है क्वेश्चन। ठीक है, ला लीगा के ब्रांड एम्बेसडर हैं क्रिकेटर रोहित शर्मा, इमेज में आप देख ही सकते हैं ऑफकोर्स रोहित शर्मा। ला लीगा जो है क्या है, हम बात करें कहाँ है, तो बेसिकली स्पेनिश स्पेनिश को ये बिलोंग करता है, स्पेन में है। ठीक है, इसके अलावा हम बात करें तो इसके बारे में इसको कब फाउंड किया गया था? 1929 में। ठीक है, स्पेनिश फुटबॉल क्लब है ये एक। नंबर ऑफ टीम्स कितनी है? तो 20 है। मान्यवर के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो मान्यवर के ब्रांड एम्बेसडर रणवीर सिंह, अमिताभ बच्चन, कार्तिक आर्यन। ठीक है, तो डी करेक्ट आंसर होगा। अरुणाचल प्रदेश के पर्यटन ब्रांड एम्बेसडर बने हैं जॉन अब्राहम। स्वच्छ रेल मिशन के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं विंदेश्वर।
कौन है? दीपिका पादुकोण है। रीबॉक, तो रीबॉक के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वरुण धवन एंड कैटरीना कैफ दोनों ही हैं, तो सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा केरल की शराब विरोधी अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं मिस्टर सचिन तेंदुलकर। टाटा पावर के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो टाटा पावर के ब्रांड एम्बेसडर हैं Shardul Thakur. Okay guys, Tata power limited 1919 में इसको स्टैब्लिश किया गया था दोराबजी टाटा के द्वारा। मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर है। प्रवीर सिन्हा जो है इसके एमडी एंड सीईओ हैं। ऑडी कार के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली। हरियाणा में योग और आयुर्वेद के ब्रांड एम्बेसडर हैं बाबा रामदेव, ठीक है, पतंजलि के को फाउंडर हैं बाबा रामदेव एंड बालकृष्णा, ठीक है। नोकिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं आलिया भट्ट। पोकर स्टार्स इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है महेंद्र सिंह धोनी। पल्स पोलियो अभियान के ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन हैं, ठीक है गाइस। सो जहाँ जहाँ डिस्कशन नीडेड है हम बिल्कुल कर रहे हैं, बाकी जहाँ आपको सिर्फ फैक्ट याद रखने हैं तो फिर आप वही याद रखिएगा, ठीक है। कुछ अननेसेसरी कमेंट आते हैं कि मैम आपने बहुत जल्दी करवा दिया ईटीसी, तो प्लीज़ थोड़ा अवॉइड करें इस तरीके के कमेंट करना। मैं बिल्कुल कोशिश करती हूँ कि जो चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है कम से कम समय में हम उसको कवर कर पाएँ। पेप्सी के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं शेफाली वर्मा एंड सलमान खान, दोनों ही, तो सी जो है करेक्ट आंसर होगा। भारतीय मनोरोग सोसाइटी के ब्रांड एम्बेसडर हैं Deepika Padukone. Online learning platform Vedantu के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं Aamir Khan. Okay, UNICEF goodwill brand ambassador हैं प्रियंका चोपड़ा। कौन है? प्रियंका चोपड़ा हैं। इसके अलावा यूनिसेफ तो हमने देख ही लिया था, ठीक है, 1946 में स्टैब्लिश हुआ है और हेड याद रखना है कौन है, हेनरीटा एच फोर है। असम राज्य की पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं जुबेन गर्ग। स्पोर्ट्स अड्डा के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं तो ये कौन बने हैं? स्पोर्ट्स अड्डा के ब्रेटली बने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। भारत में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो माधुरी दीक्षित है। ओके, हरियाणा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं आप, तो ये है साक्षी मलिक, ठीक है। ई बाइक गो के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं हरभजन सिंह, क्रिकेटर हरभजन सिंह। विश्व बैडमिंटन संघ, badminton world wide badminton world federation जो है इसकी हम बात करें ब्रांड एम्बेसडर की तो ये हैं पीवी सिंधु, ठीक है। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन 1934 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। माला जो है मलेशिया कुआलालंपुर में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। श्यामा स्टील इंडिया के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन है? मिस्टर सोनू सूद हैं।
हीरो मोटोकॉर्प के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं येरी मीना। कौन है? येरी मीना है। इसके अलावा डाबर च्यवनप्राश के नए ब्रांड एम्बेसडर है मिस्टर अक्षय कुमार। ठीक है, बिहार खादी के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं मिस्टर पंकज त्रिपाठी। किसके हैं? बिहार खादी के हैं। दवा उत्पादक कंपनी मैनकाइंड फार्मा के फार्मा के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं मोहनलाल। कौन है? मोहनलाल हैं। इसके अलावा ग्रीन मणिपुर मिशन की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये इंपॉर्टेंट है, एलंगबाम वेलेंटीना देवी। ठीक है, मणिपुर। ब्लू स्टार के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो विराट कोहली हैं। प्रेगा न्यूज़ की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये अनुष्का शर्मा है। लोरियल पेरिस की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? मिथाली राज, शक्ति मोहन, अदिति राव, तीनों ही। ठीक है, तो डी करेक्ट आंसर होगा। मध्य प्रदेश राज्य के पर्यटन, मध्य प्रदेश राज्य के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं गोविंदा। इसके अलावा nutrition brand Horlicks protein plus के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं अक्षय कुमार। के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं रणवीर सिंह। इसके अलावा कार्स 24 के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं महेंद्र सिंह धोनी। कौन बने हैं? महेंद्र सिंह धोनी हैं गाइस। डिटर्जेंट ब्रांड टाइड के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो टाइड के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं Ayushmann Khurrana. Another important one Google Duo. तो गूगल डुओ के जो ब्रांड एम्बेसडर वो है क्रिकेटर विराट कोहली। कौन है गाइस गूगल डुओ के brand ambassador? Cricket cricketer Virat Kohli. Finance peer के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो again cricketer Rohit Sharma, Indian cricketer Rohit Sharma. केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है पीवी सिंधु। कौन है? पीवी सिंधु है। और केंद्रीय पुलिस बल की हम बात करें, central reserve police force CRPF, सेवा और निष्ठा, service and loyalty is the motto, और 1939 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। ठीक है, एज अ क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस। और 28 दिसंबर 1949 में हम बात करें इसको एज अ सीआरपीएफ स्टैब्लिश किया गया। ठीक है, मालाबार ग्रुप के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं मिस्टर अनिल कपूर। इसके अलावा कॉस्मेटिक्स कंपनी लोरियल पेरिस के वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं गैम्मा चैन। ठीक है, फ़ोन पे के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? आमिर खान और आलिया भट्ट दोनों ही हैं। इसके अलावा sports and fitness nutrition brand Muscles Blaze के जो ब्रांड एम्बेसडर है, मसल ब्लेज के brand ambassador Vidyut Jammwal. Okay, माँ अभियान की brand ambassador, this is the most important, ये हैं माधुरी दीक्षित। माँ माँ का full form mother's absolute affection, breast feeding के लिए ये अभियान है। अरमानी एक्सचेंज के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं कार्तिक आर्यन।
लिविंग आर्ट कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं mister Saurav Ganguly. Okay, Dream Eleven के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं मिस्टर महेंद्र सिंह धोनी। पूमा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो सुनील छेत्री एंड करीना कपूर दोनों ही हैं गाइस पूमा के ब्रांड एम्बेसडर। पगार बुक के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन है? मिस्टर अक्षय कुमार हैं। कौन है? मिस्टर अक्षय कुमार हैं। जे एस डब्ल्यू स्टील जो है इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं इंडियन क्रिकेटर ऋषभ पंत। स्वच्छ भारत मिशन की हम बात करें तो मिस्टर अक्षय कुमार। स्वच्छ भारत मिशन तो जो है इसको 2014 में स्वच्छ भारत अभियान जिसको हम कहें लॉन्च किया गया था 2 अक्टूबर में, ठीक है, 2014 में राजघाट जो है महात्मा गांधी जी की समाधि वहाँ से। One step towards the cleanliness is the slogan. Red bus के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है महेंद्र सिंह धोनी। जीएसटी के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं गुड्स एंड सर्विस टैक्स, तो आंसर है मिस्टर अमिताभ बच्चन। ठीक है, इसको फर्स्ट जुलाई 2017 से ये इफेक्ट में आया था। ट्रैक्टर निर्माता कंपनी टैफ या टी ए एफ ई, इसके नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अक्षय कुमार हैं। इसके अलावा डिश टीवी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं रणवीर सिंह। रमीबाजी डॉट कॉम, तो जो विजेंद्र सिंह हैं वो इसके नए ब्रांड एम्बेसडर हैं। डिजिटल इंडिया, तो डिजिटल इंडिया की हम बात करें ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये हैं अंकित फाडिया। ठीक है, और इसके अलावा हम बात करें नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है आई I F L का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? सो ये बनाया गया है इंडियन क्रिकेटर रोहित शर्मा को। एजुकेशन गर्ल अभियान के brand ambassador mister Amitabh Bachchan. Bharat Pe के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं सलमान खान। कौन है? सलमान खान है। क्रिक किंगडम के नए brand ambassador Indian cricketer Rohit Sharma. Swachhata Hi Seva अभियान के ब्रांड एम्बेसडर हैं बिलाल डार। B S N L Bharat Sanchar Nigam limited की जो ब्रांड एम्बेसडर है वो मैरी कॉम है। फाउंड किया गया था इसको 2000 में, ईयर 2000। ठीक है, प्रवीण कुमार पुरवार जो है इसके चेयरमैन एमडी हैं, लेकिन इंटरिम है। 5G मोबाइल बनाने वाली कंपनी आई क्यू के नए ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ये बने हैं विराट कोहली। ठीक है, यूनिसेफ इंडिया की युवा ब्रांड एम्बेसडर हैं हिमा दास। सोनाटा के नए ब्रांड एम्बेसडर हैं Mahendra Singh Dhoni. UNEP again the important one, इसकी जो गुडविल एम्बेसडर है वो दिया मिर्जा हैं। यूएनईपी क्या है? तो यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम 1972 में इसको फॉर्म किया गया था। नाइरोबी केन्या में इसका हेडक्वार्टर है।
इंगिर एडरसन जो हैं इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं 2019 से। ओके सो गाइज़ ये हमारी आज की वीडियो थी एंड आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो। प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है आपको मिल सके। वीडियोस की पीडीएफ के लिए, other static current affair science material के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Okay guys, thank you.